Namaskar Dosto Vivek T.Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vivek Kumar और मेरे पास है यहाँ पर Redmi का 9A और Poco C3। मैं यहाँ पर करने वाला हूँ दोनों ही फ़ोन का फुल कंपैरिजन और हम देखेंगे यहाँ पर क्या डिफरेंस आपको दोनों ही फ़ोन में देखने के लिए मिलता है। और सबसे पहले हम स्टार्टिंग करेंगे यहाँ पर दोनों ही फ़ोन के डिज़ाइन से। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें अगर थिकनेस की, यहाँ पर दोनों ही फ़ोन सेम थिकनेस के साथ आते हैं। नाइन एम एम की थिकनेस आपको यहाँ पर दोनों ही फ़ोन की मिलती है, तो कोई डिफरेंस थिकनेस में नहीं है। बाकी फिजिकल कीज़ की अगर बात करें, देखिए दोनों ही फ़ोन के राइट साइड में आपको पावर की और उसके जस्ट ऊपर वॉल्यूम की यहाँ पर मिल जाता है। टॉप पर दोनों ही फ़ोन में आपको मिल जाता है यहाँ पर ईयरफोन जैक, साथ ही लेफ्ट साइड में दोनों ही फ़ोन का सिम ट्रे ट्रिपल स्लॉट के साथ दोनों ही फ़ोन आपको मिलते हैं। बॉटम साइड में यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का स्पीकर, चार्जिंग जैक और माइक, ये सब आपको बॉटम साइड में यहाँ पर मिल जाता है। तो ये हो गई ओवरऑल डिज़ाइन बॉडी की। साथ ही बात करें यहाँ पर दोनों ही फ़ोन के बैक साइड की, तो देखिए बैक साइड में भी यहाँ पर कोई ज़्यादा खास डिफरेंस नहीं है। अगर हम बात करें दोनों ही फ़ोन के मटेरियल की, तो बेसिक प्लास्टिक के दोनों ही फ़ोन है यहाँ पर और मैट फिनिश के साथ दोनों ही फ़ोन यहाँ पर आपको मिलते हैं। डिफरेंस ये है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे Poco C3 में नीचे थोड़ा लाइनिंग टाइप है, इसमें लगभग 75% इसकी बॉडी, और ऊपर फिर यहाँ पर प्लेन ग्लॉसी फिनिश टाइप दिया हुआ है, लेकिन प्लास्टिक है इसलिए ग्लॉसी नहीं है, ये मैट फिनिश है। और ट्रिपल कैमरा सेटअप आज के ट्रेंड को फॉलो करता हुआ स्क्वायर कट। वहीं बात करें नाइन की, तो यहाँ पर बहुत बारीक सी हल्की सी lining type matte finish design है। साथ ही एक ये ग्लॉसी फिनिश में यहाँ पर स्ट्रिप आपको मिल जाती है, यहाँ पर लिखा हुआ है Redmi और उसके जस्ट ऊपर सिंगल कैमरा सेटअप आपको यहाँ पर मिलता है Redmi 9A में। वहीं Poco C3 में ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको मिल जाता है, यानी कि यहाँ पर नाइन ए में ना तो आपको डेप्थ सेंसर मिलेगा ना ही मैक्रो कैमरा। हालांकि मैक्रो कैमरा का इतना यूज नहीं है, लेकिन डेप्थ सेंसर थोड़ा अच्छा काम करता है, आपको पोर्ट्रेट फोटो ज़्यादा अच्छे आपको मिलते हैं। ओवरऑल अगर बात करें दोनों ही फ़ोन के डिजाइन की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई खास ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो फाइनली दोस्तों अब यहाँ पर कर लेते हैं हम दोनों ही फ़ोन को बूट और फिर देखेंगे यहाँ पर इंटरनल क्या डिफरेंस आपको यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर दोनों ही फ़ोन हो चुके हैं बूट। और सबसे पहले हम बात करें डिस्प्ले साइज़ की, तो Poco C3 में आपको मिलती है 6.43 इंच की H D plus I P S display. वहीं Redmi 9A में आपको मिलती है 6.53 इंच की H D plus I P S display, यानी कि बहुत थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पर डिस्प्ले साइज़ में। बाकी रिजोल्यूशन की अगर बात करें, दोनों ही फ़ोन में आपको एच डी प्लस डिस्प्ले दी गई है और वहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं है। वाटर ड्रॉप नॉच के साथ ये आती है और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर अगर नॉर्मली आप देखेंगे तो साइज़ में कोई खास डिफरेंस आपको नहीं दिखेगा। बाकी बात करें दोनों ही फ़ोन के यूआई की, यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में एम आई यू आई आपको मिल जाता है, तो कोई खास डिफरेंस तो यहाँ पर होने वाला नहीं है, बस थोड़ा सा ही डिफरेंस आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आप Poco C3 में एप्लीकेशन अप करके ओपन कर पाएंगे, जबकि Redmi 9A में ऐसी सेटिंग नहीं हो सकता है, इंटरनल कोई सेटिंग हो जिससे ये सब हो जाएगा। लेकिन फ़िलहाल इनबॉक्स ये यहाँ पर दोनों फ़ोन मैंने ओपन किए हैं, वहाँ पर ये यूआई का थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पर मेरे को दिख रहा है। बाकी दोनों ही फ़ोन की ये है क्विक पैनल, और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एकदम सेम फीचर्स आप यहाँ से एक्सेस कर पाएंगे, कोई भी डिफरेंस यहाँ पर नहीं है, चाहे वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो, चैट का ऑप्शन हो, mobile data, wifi, rotate screen, location, lock screen, screenshot, कैसा भी डिफरेंस यहाँ पर नहीं है। अब बात करते हैं दोनों ही फ़ोन के हार्डवेयर की। देखिए ये है दोनों फ़ोन का अबाउट सेक्शन और आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे सबसे पहले मॉडल नंबर Redmi 9A और Poco C3। और साथ ही बात करें यहाँ पर एम आई यू आई की, तो देखिए एम आई यू आई में बहुत छोटा डिफरेंस है। नाइन ए में आपको M I U I twelve point zero point four है, वहीं सी थ्री में ट्वेल्व पॉइंट जीरो पॉइंट वन। ये यू आई का थोड़ा सा डिफरेंस। साथ ही बात करें दोनों फ़ोन के ओ एस की, तो दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड टेन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। अब बात करें दोनों फ़ोन के प्रोसेसर की, तो देखिए पोको सी थ्री में आपको मिलता है हीलियो का G thirty five octa core processor, twelve nanometer पर ये वर्क करता है। और power V R G eight three two zero यहाँ पर मिलता है आपको जी पी यू और थ्री जी बी और two G sorry three G B और फोर जी बी के दो वेरिएंट में आपको मिल जाता है। वहीं बात करें Redmi 9A की, तो यहाँ पर आपको मिलता है हीलियो का G twenty five octa core processor, हालांकि ये भी ट्वेल्व नैनोमीटर पर वर्क करता है और इसमें भी power V R G E eight three two D two zero G P U आपको मिलता है। लेकिन अगर हम कंपेयर करें कोर्स में तो जी थर्टी फाइव बेटर है कंपेयर टू जी ट्वेंटी फाइव। बाकी बात करें दोनों ही फ़ोन की बैटरी की, तो पाँच हज़ार एम एच की दो, बैटरी दोनों ही फ़ोन में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। एक और डिफरेंस है Poco C three three G B four G B यानी थर्टी टू और सिक्सटी फोर के दो वेरिएंट में है। वहीं नाइन ए टू थर्टी टू और थ्री थर्टी टू के दो वेरिएंट में आपको मिलता है। और कोई ख़ास डिफरेंस इसके अलावा यहाँ पर हार्डवेयर में नहीं है। बाकी अदर फीचर्स की बात करें तो अब यहाँ पर यूआई फीचर्स चेक कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन के और देखेंगे वहाँ पर क्या डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलेगा दोनों ही फ़ोन में। तो ये है दोनों ही फ़ोन की सेटिंग्स और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर यूआई की बात करें तो कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं है, सेम सेटिंग्स आपको यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में देखने के लिए मिल जाएंगी, चाहे वो Google, M I account, digital wellbeing, साथ ही कुछ एडिशनल सेटिंग भी है यहाँ पर, ये भी एकदम सेम है। तो यूआई फीचर्स में बोलें या सेटिंग्स में बोलें तो यहाँ पर कोई डिफरेंस दोनों ही फ़ोन में आपको नहीं मिलेंगी। आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल फ्रीक्वेंस वाइज यहाँ पर सब कुछ एकदम सेट है, बिल्कुल सेम। तो यूआई फीचर्स में यहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं है, एक डिफरेंस वही था जो मैंने आपको शुरू में दिखाया था। बाकी बात करें दोनों ही फ़ोन की सिक्योरिटी की, तो दोनों ही फ़ोन में फेस लॉक है, फिंगरप्रिंट दोनों में से किसी भी लॉक में नहीं है। और यहाँ पर फटाफट फेस लॉक रजिस्टर करते हैं और देखते हैं वहाँ पर कोई डिफरेंस आता है या नहीं आता है। तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन में फेस लॉक हो चुका है अपना रजिस्टर्ड। और अब देखते हैं परफॉर्मेंस यहाँ पर किस फ़ोन की ज़्यादा अच्छी आपको मिलती है फेस अनलॉक में, तो चलिए चेक करते हैं। तो ये किया पावर बटन प्रेस और ये आप देख पा रहे होंगे शायद फेस डिटेक्ट थोड़ा सा लेट हुआ है यहाँ पर नाइन ए में, और इस बार भी बहुत थोड़ा सा डिफरेंस है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। और ये इस बार नाइन ए जल्दी अनलॉक हुआ है। तो देखिए दोस्तों दो फ़ोन जब होते हैं तो डिफरेंस केवल ये होता है आप जिस फ़ोन की तरफ अपना फेस करेंगे वो फ़ोन पहले अनलॉक हो जाएगा। तो यहाँ पर कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है, दोनों ही फ़ोन का फेस लॉक काफ़ी अच्छे से यहाँ पर वर्क कर रहा है। अब फाइनली बात आती है कैमरे की। तो देखिए कैमरे में मैं सबसे पहले आपको बता दूँ, Redmi 9A में सिंगल कैमरा है 13 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट टू के साथ में। वहीं Poco C3 में ट्रिपल कैमरा है, एक 13 मेगापिक्सल का कैमरा है 2.2 अपर्चर के साथ, तो सेम है। एक दूसरा कैमरा है 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और एक है यहाँ पर मैक्रो। बाकी फीचर्स की बात करें तो वो आप देख पा रहे होंगे फ्लैश, HDR, AI दोनों ही फ़ोन में आपको मिल जाता है। साथ ही ब्यूटी मोड और फिल्टर्स दोनों ही फ़ोन में है। गूगल लेंस का ऑप्शन यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में आपको मिल जाता है, कोई डिफरेंस फीचर्स में नहीं है। साथ ही ये है वीडियो रिकॉर्डिंग मोड और यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे सेम केवल फ्लैश का ऑप्शन है यहाँ पर, बाकी और कोई ऑप्शन यहाँ पर नहीं है। और दोनों ही फ़ोन से फुल एच डी तक का वीडियो आप रिकॉर्ड कर लेंगे, वहाँ भी कोई डिफरेंस नहीं है। ये मैक्रो कैमरा का जो ऑप्शन आ रहा है आप देख पा रहे होंगे सी थ्री में, वो नाइन ए में नहीं है क्योंकि यहाँ पर मैक्रो कैमरा आपको नहीं दिया गया। साथ ही ये है प्रो मोड दोनों ही फ़ोन का, यहाँ पर भी सारी सेटिंग्स एकदम सेम है, कोई डिफरेंस यहाँ पर भी नहीं है। ये है पोर्ट्रेट मोड। पोर्ट्रेट मोड में आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर केवल ये ब्यूटी मोड या सॉरी फिल्टर्स का ऑप्शन आपको दिया गया है, बाकी ब्यूटी मोड दोनों में से किसी फ़ोन में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। बाकी ये है मोर का ऑप्शन, यहाँ पर टाइम लैप्स, शॉर्ट वीडियो, ये दो ऑप्शन दोनों ही फ़ोन में मिल जाते हैं। तो कैमरा फीचर्स में यहाँ पर कोई भी डिफरेंस नहीं है दोनों ही फ़ोन के रियर कैमरे में। बाकी बात आती है फ्रंट कैमरे की, तो फ्रंट में दोनों ही फ़ोन में फाइव मेगापिक्सल का कैमरा आपको मिलता है और अपर्चर वैल्यू है 2.2, यानी कि कोई डिफरेंस फ्रंट कैमरे में भी नहीं है। और बात करें अगर फ्रंट कैमरे के फीचर्स की, तो वो हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं और देखते हैं वहाँ पर कोई डिफरेंस है या डिफरेंस नहीं है। तो सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे ये फ्रंट कैमरा सी थ्री का प्रो मोड तो फ्रंट पर काम करता ही नहीं है। ब्यूटी मोड चेक करते हैं तो ये है ब्यूटी मोड Poco C3 का आपका। और बात करें अगर फीचर्स की, देखिए यहाँ पर फ्रंट पर फिल्टर्स और ब्यू-, ब्यूटी मोड कुछ भी अप्लाई आप नहीं कर पाएंगे। और बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो फुल एच डी तक का वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे आप यहाँ पर। साथ ही ये है नॉर्मल फोटो मोड और यहाँ पर फ्लैश एच डी आर का ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे। साथ ही ब्यूटी मोड और फिल्टर्स दोनों ही आप अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही ये है पोर्ट्रेट मोड और पोर्ट्रेट मोड में फ्लैश का ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे और यहाँ से आप फिल्टर से अप्लाई कर पाएंगे। पोर्ट्रेट मोड में वीडियो ब्यूटी मोड का ऑप्शन नहीं है। बाकी ये है अदर का ऑप्शन और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे टाइम लैप्स वीडियो फ्रंट पर वर्क नहीं कर रहा है। और साथ ही शॉर्ट वीडियो की अगर बात करें तो शॉर्ट वीडियो यहाँ पर फ्रंट पर वर्क कर जाएगा और फिल्टर्स भी यहाँ पर अप्लाई आप कर पाएंगे। साथ ही बात करें Redmi 9A के फ्रंट कैमरा फीचर्स की, तो वो भी यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं एक बार। कैमरा 5 मेगापिक्सल का है यहाँ भी और ये है पोर्ट्रेट मोड। स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले वीडियो रिकॉर्डिंग और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कोई भी फीचर्स नहीं है वीडियो रिकॉर्डिंग पर। और वीडियो रिकॉर्डिंग की अगर बात करें तो फुल एच डी तक का वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे, यहाँ भी कोई डिफरेंस नहीं है। साथ ही ये नॉर्मल फोटो मोड और यहाँ पे वही फ्लैश, एच डी आर मोड और फिल्टर्स और ब्यूटी मोड सेम है, कोई डिफरेंस यहाँ पर भी नहीं है। साथ ही ये है पोर्ट्रेट मोड और यहाँ पर भी आप फ्लैश का ऑप्शन और ये फिल्टर्स आपको मिल जाएंगे। ब्यूटी मोड यहाँ भी नहीं है।
और मोर में अगर जाएंगे तो देखिए टाइम लैप्स वर्क नहीं करता, शॉर्ट वीडियो इसका भी फ्रंट पर वर्क कर रहा है। तो ओवरऑल कैमरे फीचर्स में बात करें तो कोई डिफरेंस यहाँ पर कैमरे फीचर्स में नहीं है, ना ही कैमरे में डिफरेंस है। डिफरेंस इतना सा है कि मैक्रो कैमरा आपको नाइन ए में नहीं मिलता है और डेप्थ सेंसर भी नाइन ए में नहीं मिलता, लेकिन पोर्ट्रेट मोड नाइन ए में है फिर भी। हाँ, मैक्रो कैमरा का ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो ओवरऑल ये दोनों ही फ़ोन के मैंने आपको कंपेयर कराया। देखिए एक छोटा सा डिफरेंस सबसे पहला डिज़ाइन का, और दूसरा डिफरेंस मैक्रो कैमरा और डेप्थ सेंसर का, और तीसरा मेन डिफरेंस जो है वो है प्रोसेसर का। बाकी और कोई डिफरेंस यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा दोनों ही फ़ोन में। डिस्प्ले दोनों ही फ़ोन की सेम है, यूआई भी दोनों ही फ़ोन का सेम है। अब बात आती है प्राइस की। तो देखिए अगर आप कंपेयर करें पोको सी थ्री के थ्री थर्टी टू से नाइन ए थ्री थर्टी टू, तो पोको सी थ्री का थ्री थर्टी टू वेरिएंट है सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे में, जबकि नाइन ए का वेरिएंट आपको मिलता है सात हज़ार चार सौ निन्यानवे, यानी कि लगभग पाँच सौ रुपये सी थ्री महंगा है। और वहाँ पर एक्स्ट्रा क्या मिलता है आपको, प्रोसेसर जी थर्टी फाइव और मैक्रो कैमरा और डेप्थ सेंसर। तो इस हिसाब से कोई ज़्यादा प्राइस यहाँ पर नहीं है। तो ये था हमारा Redmi 9A और Poco C3 के बीच फुल कंपैरिजन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.